अगर आपकी भी स्किन बहुत ही बेजान, डल, रूखी सूखी हो चुकी है तो मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक मॉइस्चराइज़र और एक सीरम जो आपकी स्किन की सारी परेशानियों को दूर कर देगा। Hello everyone, welcome back to my channel. Hope you all are doing great. ये जो मॉइस्चराइज़र हम बनाएंगे ये आप अपनी फुल बॉडी पे कहीं भी लगा सकते हो अपनी स्किन पर, और ये जो सीरम है ये हम फेस के लिए बनाएंगे ताकि ये बहुत अच्छे से, बहुत ही जल्दी से हमारी स्किन पर पेनिट्रेट हो जाए। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले एक खाली बाउल लेंगे। दोनों ही चीज़ों का मेन इंग्रेडिएंट रहेगा aloe vera gel. Two teaspoon aloe vera gel ले लेंगे। ये मार्केट वाला जेल लेना है हमने, फ्रेश जेल नहीं लेंगे क्योंकि ये हम काफ़ी दिन स्टोर कर सकते हैं। कम से कम तीन हफ्ते तक ये क्रीम भी और सीरम भी हम स्टोर करके रख सकते हैं। एलोवेरा जेल को हमने मेन इंग्रेडिएंट इसलिए बनाया है क्योंकि ये हमारी स्किन से दाग धब्बे और पिंपल्स की समस्या को दूर करेगा। स्किन पर अगर टैनिंग है, डेड स्किन है, उसे हटाएगा। इतना ही नहीं, अगर हम इससे मसाज करते हैं ना तो हमारी स्किन की रिंकल्स और फाइन लाइंस भी कम हो जाते हैं। फर्स्ट इंग्रेडिएंट लिया हमने एलोवेरा जेल और सेकंड ले रहे हैं आलमंड ऑयल। आलमंड ऑयल जो है हमारी स्किन के अंदर बहुत अच्छे से पेनिट्रेट हो जाता है और हमारी स्किन की बहुत सारी प्रॉब्लम्स को दूर करता है, स्किन को हाइड्रेट रखता है। तीसरा इंग्रेडिएंट लेंगे ग्लिसरीन, और ग्लिसरीन जो है हमारी स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज करता है। ड्राई स्किन है, अगर बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है आपकी तो ग्लिसरीन का यूज़ करके देखिएगा, एक तो चेहरे की रंगत चेंज हो जाएगी और दूसरा ड्राइनेस ख़त्म हो जाएगी। फोर्थ इंग्रेडिएंट है विटामिन ई के कैप्सूल। अगर आपके पास ऑयल है विटामिन ई का तो आप वन टीस्पून वो ले लें और ये दो कैप्सूल मैं इसमें ऐड कर लूँगी। अभी ये विटामिन ई जो है ना, ये हमारी स्किन की पफीनेस को ख़त्म कर देता है। अगर स्किन पर सूजन है ना, आंखों के आसपास कई बार सूजन हो जाती है, उस चीज़ को ख़त्म कर देगा। मुहासे हैं, दाग धब्बे हैं या किसी भी तरह के रिंकल्स हैं, फाइन लाइंस हैं, उन्हें भी रिमूव करेगा। अब इन सभी इंग्रेडिएंट्स को बहुत अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे। जैसे जैसे आप इसे मिक्स करते जाएंगे ना, ये एक क्रीमी टेक्सचर ले लेगा। ये देखिए, इस तरह से ये एक क्रीम की तरह आपको दिखाई देने लगेगा। बहुत ही प्यारी सी ये क्रीम है, बहुत ही अच्छे से, बहुत ही अमेजिंग वर्क करेगी आपकी स्किन पर। आपको ये डेली लगानी है, आप अपनी पूरी बॉडी पे इसे यूज़ कर सकते हो। विंटर्स में स्किन बहुत ही ड्राई हो जाती है, हल्की सी खराश करते हैं ना तो निशान बन जाते हैं, तो उस तरह की जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो सारी ख़त्म कर देगा ये मॉइस्चराइज़र या क्रीम बोल सकते हैं आप। इतने अमाउंट में आपने लेनी है और हल्के से इस तरह से एक से दो मिनट तक मसाज कर लें, बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगी और आपकी सारी ड्राइनेस जो है ना स्किन की ख़त्म हो जाएगी। तो आपने एक बार ज़रूर बना के देखनी है। आजकल विंटर सीज़न में जो है ना, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको। अभी आपने एक छोटा सा कंटेनर लेके इसे स्टोर कर लेना है। दो से तीन हफ्ते तक आप इसे बड़े आराम से यूज़ कर सकते हो। आप फ्रिज में रखेंगे तो आप इससे भी ज़्यादा चला सकते हो इसे।
इसके अगर बेनिफिट्स की बात करें ना तो सबसे पहले ये हमारी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करेगा, सनबर्न और डार्क स्पॉट्स को कम करेगा, टाइम से पहले अगर बुढ़ापा आ रहा है मतलब एजिंग साइंस हैं तो उन्हें कम करेगा, ओपन पोर्स की समस्या को दूर करेगा। इसे हम फेस पर भी लगा सकते हैं बट ये थोड़ा थिक है, उसकी वजह से एब्जॉर्ब नहीं होगा उतने अच्छे से हमारे फेस पर। तो उसके लिए हम बनाएंगे सेम। तो उसके लिए फिर से मेन इंग्रेडिएंट होगा हमारा aloe vera gel. First ingredient हमारा होगा aloe vera gel, 2 teaspoon aloe vera gel के ले लेंगे। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है यहाँ पे गुलाब जल, जिसे हम रोज़ वाटर बोलते हैं। तो ये हमने 4 टीस्पून ले लेने हैं क्योंकि सेम जो है ना बिल्कुल लिक्विड होता है। एलोवेरा जेल काफ़ी थिक होता है तो इसकी कंसिस्टेंसी चेंज करने के लिए हम यहाँ पे रोज़ वाटर ले रहे हैं। और रोज़ वाटर जो है इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिसकी वजह से ये हमारी स्किन को, हमारे चेहरे को ठंडक देता है। स्किन के पीएच लेवल को बैलेंस करने का काम करता है, एज ए टोनर काम करता है। अगर स्किन को टोनिंग की ज़रूरत है तो एज ए टोनर इसका यूज़ कर सकते हैं। स्किन को हाइड्रेट रखता है। तीसरा इंग्रेडिएंट है ग्लिसरीन और चौथा इंग्रेडिएंट है जैतून का तेल, ऑलिव ऑयल जिसे बोलते हैं। और पांचवा इंग्रेडिएंट है बादाम का तेल, आलमंड ऑयल। अब ऑलिव ऑयल अगर आपके पास नहीं है तो आप उसे स्किप कर सकते हो क्योंकि हमने आलमंड ऑयल डाल लिया। दोनों में से अगर आपके पास एक ही ऑयल है तो आप एक ही डाल लें। उसके बाद यहाँ पे 2 कैप्सूल जो है विटामिन ई के ले लेंगे। अगर आपके पास कैप्सूल नहीं है तो 1 टीस्पून आपने डाल लेना है विटामिन ई का। एक एक चम्मच हमने इन सभी ऑयल्स का और ग्लिसरीन का डाल लिया है। अब इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी ठीक लग रही है तो इसमें आप गुलाब जल और भी ऐड कर सकते हो। रात को सोने से पहले अच्छे से फेस को वॉश करके, क्लींस करके अगर इस सीरम को यूज़ करते हैं ना डेली, तो आपकी स्किन जो है बहुत ही यूथफुल बन जाएगी। स्किन के टेक्सचर में भी आपको फ़र्क दिखेगा, स्किन पर ग्लो नज़र आने लगेगा, स्किन जो है हाइड्रेट दिखेगी। और स्किन पर अगर झुर्रियाँ हैं, फाइन लाइंस है, रिंकल्स है, लाफ लाइन है, वो भी कम होने लगेंगी धीरे धीरे। बस आपने इतना अमाउंट इस तरह से लेना है और बहुत अच्छे से मसाज कर लेनी है इससे। अगर आपको लगे कि ये थोड़ा सा थिक है तो इसमें थोड़ा सा रोज़ वाटर और डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लें। ये देखिए कितने अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है, पता ही नहीं चलता है स्किन पर कुछ लगाया हुआ है। बहुत ही अच्छे से, मतलब एक ना बच्चों वाली स्किन आपको मिलने वाली है इस सीरम से। आप क्रीम भी लगा सकते हो फेस पर, वो थोड़ी सी थिक है, वो इतने अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगी, इसलिए हमने ये सीरम बना लिया अपने फेस के लिए। और ये क्रीम जो है हम बॉडी पे यूज़ करेंगे। बहुत ही प्यारा सा ये एक सीरम हमारे पास है। डेली नाइट में आपने इसे लगाना कैसे है, ये देखिए सोते वक्त आपने अच्छे से फेस वॉश कर लेना है, उसके बाद फेस क्लींस कर लें किसी भी चीज़ से जो भी आप यूज़ करते हो। मैंने ये रॉ मिल्क लिया है। रॉ मिल्क जो है ना हमारी स्किन से जितनी भी डर्ट है, जितनी भी इम्प्योरिटीज़ है वो ख़त्म कर देता है। फेस वॉश करने के बाद भी हमारी स्किन पे डर्ट रह जाती है तो उसे बहुत अच्छे से ये क्लींस कर देता है।
अभी ये देखिए, ये मैंने क्रीम ली है, इसे हमने इस तरह से इतने अमाउंट में लेना है और हाथों पे, पैरों में, मतलब फुल बॉडी पे आप इसे यूज़ कर सकते हो। और विंटर्स में ये जो क्रीम है ना, बहुत ही फ़ायदा देने वाली है आपको, बिल्कुल भी स्किन की कोई परेशानी होने नहीं वाली है आपको। नहाने के बाद आप बहुत अच्छे से इस क्रीम से अपनी फुल बॉडी पे मसाज कर सकते हो, बिल्कुल भी ड्राइनेस नहीं आएगी, ईचिंग नहीं होगी और सर्दियाँ बहुत अच्छे से गुजरेंगी। अभी ये देखिए, ये लिया हमने सीरम, तो सीरम भी हम इसी तरह से वन ड्रॉप लेंगे और अपने फेस पे जो है बहुत अच्छे से मसाज भी कर सकते हैं इससे। मसाज के अपने ही फ़ायदे हैं हमारी स्किन के लिए, बहुत ही अच्छे से जो भी हम प्रोडक्ट लगाते हैं एब्जॉर्ब हो जाता है। और ये जो सीरम है इस ये हमने घर में बनाया हुआ है, होममेड है, तो इसकी हम बहुत अच्छे से मसाज भी कर सकते हैं। आंखों के आसपास, फेस के आसपास, हर जगह बहुत अच्छे से इसकी मसाज करें। आंखों के आसपास जो है ना, यहाँ पे डार्क सर्कल्स होते हैं और फाइन लाइंस होती हैं, तो वो सारी धीरे धीरे रिमूव हो जाएंगी। आपने डेली इसकी सोने से पहले इस तरह से मसाज करनी है और मॉर्निंग में आपने फेस वॉश करना है। अगर डेली आपके पास टाइम नहीं है मसाज करने का तो हफ्ते में एक बार ज़रूर करें। बस फेस वॉश करने के बाद ये सीरम आपने अपने फेस पर अप्लाई ज़रूर करना है और आप देखिएगा आपकी स्किन में कितना अच्छा ग्लो आने वाला है। फेस मसाज से स्किन में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है। जब स्किन की मसाज करते हैं तो इससे चेहरे पर एक नेचुरल ग्लो आता है और जो हमारी स्किन है बहुत ही यूथफुल और बहुत ही फ्रेश दिखती है। स्ट्रेस कम होता है साथ के साथ। तो चलिए फिर कमेंट करके बता दीजिए आप ये क्रीम और सीरम कब बना रहे हो और ये वीडियो कैसा लगा आपको। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.